Techy Pawan academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएँ।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। आपको याद हो तो हमने समष्टि अर्थशास्त्र की ये संपूर्ण सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसके हम कई पॉइंट्स और कई वीडियो हम आपके सामने ला चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं उस टॉपिक की जो एक अलग प्रकार का टॉपिक है। क्या है वो टॉपिक? टॉपिक है व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास, जिसे हम व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास भी कहते हैं, समष्टि आर्थिक विरोधाभास भी कहते हैं। इसी को हम बचत का विरोधाभास के नाम से भी जानते हैं, इसी को हम उत्पादन का विरोधाभास के नाम से भी जानते हैं। कहने का मतलब जितने भी अर्थशास्त्र में विरोधाभास है वो सब यही है, व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक एवं Subscribe कर लें। Subscribe करना एकदम Free है। और दूसरा, नोट्स बनाना स्टार्ट कर दें। तो आइए देखते हैं इस वीडियो को और इसकी डिटेल्स।
स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास। ये हमारी न्यू सीरीज चल रही है, आप देख सकते हैं संपूर्ण समष्टि अर्थशास्त्र के नाम से। आइए आगे बढ़ते हैं, इसको देखते हैं। सबसे पहले हम इसका अर्थ देखते हैं कि ये समष्टि विरोधाभास या व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास क्या होते हैं। व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास को ही समष्टि आर्थिक विरोधाभास भी कहते हैं। आर्थिक विश्लेषण में कई बार ऐसी स्थितियाँ आती हैं कि जो बात किसी एक व्यक्ति के लिए इंडिविजुअल के सही होती है और लाभप्रद होती है, वह स्थिति अर्थव्यवस्था के लिए गलत भी हो सकती है और हानिकारक भी हो सकती है। व्यष्टि स्तर पर जो तथ्य तर्कपूर्ण होते हैं, ठीक होते हैं, वे समष्टि स्तर पर गलत हो सकते हैं और इन्हें समष्टि आर्थिक विरोधाभास कहते हैं। सिंपल सी अगर मैं भाषा में आपको समझाऊं समष्टिगत विरोधाभास, तो हम इसकी बात करते हैं समष्टि विरोधाभास में कि कोई चीज एक व्यक्ति के लिए सही है और संपूर्ण देश के लिए वो गलत हो सकती है। यही समष्टि विरोधाभास है। मेरे लिए जो चीज सही है, हो सकता है वो देश के लिए चीज नहीं सही हो। जैसे हम कई बार कुछ गलत चीजें करते हैं तो वो हो सकता है आपको लाभ दे, लेकिन संपूर्ण देश को लाभ नहीं देंगी। तो ऐसी ही कुछ आर्थिक स्थितियाँ भी होती हैं जो किसी इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मतलब इंडिविजुअल का मतलब होता है व्यक्तिगत, यानी कि व्यक्तिगत का मतलब कोई परिवार हो सकता है, फर्म हो सकती है, उद्योग हो सकता है, ठीक है, ये व्यक्तिगत।
तो इनके लिए हो सकता है ये सब सही हो, लेकिन अगर हम संपूर्ण अर्थव्यवस्था की बात करें तो जो फैसले इनके लिए अच्छे हैं वो संपूर्ण अर्थव्यवस्था के लिए सही हो ये जरूरी नहीं है। इन्हें ही हम क्या कहते हैं? आर्थिक विरोधाभास, समष्टि आर्थिक विरोधाभास या व्यष्टिगत आर्थिक विरोधाभास। इसे ही व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास के नाम से जाना जाता है। तो अब आइए इसको देखते हैं। और समष्टि आर्थिक विरोधाभास के अध्ययन का श्रेय प्रोफेसर सैमुअल्सन को जाता है, क्योंकि इन्होंने इसका स्टार्ट किया था। आप देखते हैं इसे उदाहरण के माध्यम से कौन-कौन से होते हैं समष्टि आर्थिक विरोधाभास। पहला है, इसे बचत का विरोधाभास कहते हैं। पहला जो पॉइंट है इसे बचत का विरोधाभास कहते हैं। ये क्या होता है? एक व्यक्ति बचत करता है तो ये उसके लिए लाभकारी है, लेकिन यदि संपूर्ण राष्ट्र बचत करने लगे तो राष्ट्रीय आय घट जाएगी। अब ये क्या बात हुई? इसका ये है बेटा तर्क कि एक व्यक्ति बचत करता है तो उसको फायदा होगा। कैसे होगा? कि वो कम खर्चा करेगा तो उसके घर में ज्यादा पैसा बचेगा और उसके आने वाली जो परिवार की पीढ़ियां हैं वो ज्यादा संपन्न होंगी क्योंकि उसके पास पैसा रहेगा। लेकिन अगर संपूर्ण राष्ट्र ये कार्य करने लग जाए, संपूर्ण राष्ट्र अगर बचत करने लग जाए तो देखो क्या परिणाम होगा। आप एक चीज शायद नहीं जानते होंगे, मैं आपको बता दूं, एक का व्यय, किसी एक व्यक्ति का व्यय बराबर होता है दूसरे व्यक्ति की इनकम, दूसरे की आय होती है। जब हम खर्चा करते हैं तभी तो दूसरे की इनकम होती है ना। हम खर्चा करेंगे तभी दूसरे लोग कमाएंगे और दूसरे लोग खर्चा करेंगे तभी तीसरे लोग कमाएंगे। ऐसे ये पूरा चक्र चलता रहता है कमाने का और खर्च करने का। इसलिए अगर इस चक्र में कोई व्यवधान आ जाए, कोई खर्चा करना बंद कर दे, तो क्या होगा? ये साइकिल पूरा नहीं होगा, ये चक्र पूरा नहीं होगा। और ये आय और जो व्यय का जो चक्र है अगर ये बीच में टूट गया तो फिर अर्थव्यवस्था में क्या हो जाता है? मंदी के लक्षण आने लग जाते हैं। क्या आने लग जाते हैं? मंदी के लक्षण, जिसमें आय कम हो जाती है, व्यय कम हो जाता है, उपभोग कम हो जाता है, रोजगार कम हो जाता है। अभी मैं इसको और समझाता हूं। फिलहाल ये देखिए कि एक व्यक्ति ने बचत की तो उसको तो फायदा हो गया क्योंकि उसने पैसा बचा लिया और अपने आप को संपन्न कर लिया। लेकिन अगर संपूर्ण राष्ट्र अगर बचत करने लग जाता है तो उसका उपभोग क्या हो जाता है? कम हो जाता है। और अब देखो उपभोग कम होने से क्या होता है, इसे मैं आपको बताता हूं। देखिए, आपने आगे देख, आप आगे देखेंगे या हो सकता है आपने कहीं देखा हो कि एडी होती है समग्र मांग, एग्रीगेट डिमांड। समग्र मांग का फॉर्मूला होता है सी प्लस आई। सी का मतलब है उपभोग और आई का मतलब है निवेश, ठीक है। और समग्र मांग और समग्र पूर्ति जहां बराबर होती है वही देश की राष्ट्रीय आय होती है।
जहां समग्र मांग और समग्र पूर्ति बराबर होती है वही देश की संतुलन की राष्ट्रीय आय होती है। अब होता क्या है कि समग्र मांग का घटक है उपभोग। अब हमने कहा कि बचत ज्यादा करने लग गए लोग, तो हम एक चीज और जानते हैं, क्या y बराबर c plus S होता है। Y बराबर c plus S मतलब आय किसका योग होती है, उपभोग प्लस बचत का। कैसे होती है उपभोग प्लस बचत का योग? कि मान लीजिए किसी ने मुझे पूछा कि सर आप महीने में कितना खर्च करते हैं, तो मैंने बोला मैं हजार रुपए खर्च कर देता हूं, और बोला कि सर फिर आप बचा कितने लेते हैं, मैंने बोला मैं दो सौ रुपये बचा लेता हूं। तो उसको मुझे अपनी आय बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन दोनों का योग कितना हुआ, बारह सौ रुपए। तो ये मेरी ऑटोमेटिकली वो व्यक्ति आय जान जाएगा। इसका मतलब है आय किसके बराबर होती है, उपभोग और बचत के योग के। ठीक है, ये क्लियर हो गई। तो आती है बात इस पे कि y बराबर c plus S होता है, तो यदि उपभोग घटेगा, यदि बचत बढ़ेगी तो उपभोग क्या होगा, बचत बढ़ेगी तो उपभोग क्या होगा, घटेगा। क्यों, क्यों होगा, क्यों घटेगा? क्योंकि आय में से जितना ज्यादा हम बचाएंगे तो फिर उतना ही पैसा हमारे पास खर्च करने के लिए कम होगा। इसलिए जब बचत बढ़ती है तो उसके साथ साथ उपभोग घटता जाता है, दोनों में ऋणात्मक संबंध होता है। अब देखिए आगे, आगे हम देखते हैं तो उपभोग घटता है, सी मतलब कंजम्पशन, उपभोग घटेगा तो उपभोग किसका अंग है, समग्र मांग का। तो देखो उपभोग घटेगा तो उत्पादक क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए कंजप्शन घटा, प्रोड्यूसर ने क्या किया, प्रोडक्शन घटा दिया, प्रोडक्शन घट गया, उत्पादन घट गया, उत्पादन घटा तो जो रोजगार है एम्प्लॉयमेंट वो भी क्या हो जाएगा, घट जाएगा। रोजगार घटेगा तो लोगों की आय क्या हो जाएगी, वो भी घट जाएगी। और जैसे ही लोगों की आय घटेगी, ये एक चक्र पूरा हो गया, एक चक्र पूरा हो गया, फिर दूसरा चक्र स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आय घटेगी तो मैं क्या करूंगा, अपना उपभोग घटा दूंगा, फिर उपभोग घट जाएगा, फिर उत्पादन घटेगा, फिर उत्पादन घटेगा तो रोजगार घट जाएगा और फिर आय घट जाएगी। इस प्रकार से ये चक्र चलता ही जाएगा और देश मंदी की स्थिति में आ जाएगा। और इसीलिए, इसीलिए ये कहा जाता है कि एक व्यक्ति बचत करता है तो वो लाभदायक है उस व्यक्ति के लिए, लेकिन अगर संपूर्ण राष्ट्र बचत करने लगे तो उससे समस्त देश की राष्ट्रीय आय घट जाएगी और देश को नुकसान होगा। इसी को बचत का विरोधाभास कहते हैं। तो ये धन किसी व्यक्ति ने बचाया है तो अच्छी बात है, ये धन अगर किसी व्यक्ति ने बचाया है तो अच्छी बात है, अगर संपूर्ण राष्ट्र ऐसे मटके बनाने लग जाए धन का, धन को छुपाने लग जाए, खर्च नहीं करे, उस धन की बचत करने लग जाए सेविंग्स के रूप में, तो फिर वो देश मंदी की गिरफ्त में आ जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा हमारा इसका उदाहरण है, एक व्यक्ति बैंक से जमा राशि निकालने जाए तो कोई समस्या नहीं होती है, लेकिन यदि बैंक के सारे ग्राहक एक साथ अपनी जमा राशि निकालने आ जाए तो क्या हो जाएगा? बैंक फेल हो जाएंगे। आपने देखा होगा नोटबंदी के दौरान बहुत सारे ग्राहक किसी बैंक के सामने पहुंच गए थे, या अभी कुछ पीएनबी बैंक का घोटाला हुआ था या किसी और कोऑपरेटिव बैंक का घोटाला हुआ था, तो उसमें क्या हुआ था, लोग डर के मारे एक साथ सारे पैसे निकालने बैंक के सामने पहुंच गए थे। तो हुआ क्या, एक व्यक्ति अगर पैसा निकालने जाए तो बैंक उसको दे सकता है उसका पैसा, लेकिन सब व्यक्ति अगर पैसा निकालने पहुंच जाए तो बैंक फेल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, इसका कारण जानते हैं आप? क्योंकि बैंक ने, बैंक में जो हम पैसा जमा कराते हैं, बैंक उस पैसे के बदले में उस पैसे को किसी और को उधार दे देता है। मैंने पैसा जमा कराया बैंक में तो बैंक क्या करेगा, मेरे पैसे को पर मुझे ब्याज देगा ना, तो उस ब्याज को देने के लिए वो ब्याज कमाएगा भी तो सही, तो कमाने के लिए वो क्या करता है, किसी और को उधार दे देता है। तो जैसे ही हम बैंक में सारे ग्राहक पहुंच जाएंगे, लाओ हमारा पैसा दो, तो उसने तो दे रखा है सबको उधार, तो उसके पास कहाँ है? तो ऐसी स्थिति में बैंकिंग व्यवस्था फेल हो जाती है। आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं, जब बैंक फेल हो जाते हैं तो फिर हाहाकार मच जाता है, देश की सरकार को और आरबीआई को उसमें कदम उठाना पड़ता है। तो ये है बैंकिंग विरोधाभास, जिसमें एक व्यक्ति बैंक के सामने पहुंच जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर समस्त व्यक्ति या ग्राहक अपना पैसा निकालने पहुंच जाए तो बैंकिंग सिस्टम फेल हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा हमारा इसका उदाहरण है कि यदि प्रकृति की कृपा से किसी एक किसान के अच्छी फसल हो जाए तो उसके लिए क्या होगी, लाभप्रद होगी। आप, आप भी अगर मान लीजिए किसी किसान को जानते होंगे तो वो यही कहता रहता है, हे भगवान अच्छी बारिश हो जाए, मेरी अच्छी फसल हो जाए। लेकिन ध्यान दीजिए, अगर किसी एक किसान के या दो किसान के अच्छी फसल हो गई तो उसे मुनाफा होगा, जम जमकर मुनाफा होगा, बम्पर मुनाफा होगा। क्यों? क्योंकि उसके प्रोडक्शन ज्यादा हुआ है तो उसको अच्छा मुनाफा होगा। लेकिन यदि संपूर्ण देश में फसल अच्छी हो जाए, मान लीजिए गेहूं की, गेहूं की यदि संपूर्ण देश में फसल अच्छी हो जाए तो फिर क्या होगा, नुकसान हो जाएगा। क्यों हो जाएगा इसका नुकसान? आप देखिए इस चित्र के माध्यम से हुआ क्या है, ये जो टमाटर की फसल है ये बहुत अच्छी हो गई देश में, तो उसका परिणाम क्या हुआ, टमाटर की फसल अच्छी होने का परिणाम ये हुआ कि जो मांग और पूर्ति का खेल है वो सारा बिगड़ गया। कीमत किससे तय होती है, डीडी बराबर एसएस से। मांग और पूर्ति जहां बराबर होती है वहीं कीमत तय होती है, संतुलन। ठीक, अब यदि किसी कारणवश मांग तो है मान लीजिए 50 टन की, टमाटर की, और प्रोडक्शन हो गया, मान लीजिए सप्लाई हो गई सौ टन, तो क्या होगा? चीज ज्यादा है और उसकी मांग कम है तो कीमतें क्या हो जाएंगी उसकी? घट जाएंगी, प्राइस क्या हो जाएंगी? घट जाएंगी। और इतनी घट जाएंगी कि जिस कॉस्ट पर प्रोडक्शन किया गया था टमाटर का, वो लागत भी उत्पादक को नहीं मिलेगी। तो उससे क्या करना पड़ता है? फ्री में या बहुत नुकसान खाकर बेचना पड़ता है, तो उसे बहुत जबरदस्त नुकसान होता है। इसीलिए मैंने कहा कि यदि एक किसान की फसल अच्छी हो जाए तो उसके लिए लाभप्रद है, लेकिन अगर संपूर्ण देश में समस्त किसानों की अच्छी फसल हो जाए तो कीमतें घट जाएंगी और कीमतें घटने के कारण उत्पादक को, किसान को उसकी वस्तु का मूल्य सही नहीं मिलेगा, तो उसे नुकसान हो जाता है। इसीलिए आप देखते होंगे जब जब अच्छी फसल होती है हमारे किसान भाई ऐसे ही फसल फेंकते हैं। तो चाहे से वो सेब की फसल हो, ये सेब का पेड़ आप देख सकते हैं, खूब अगर सेब आ गए देश में, बम्पर पैदावार हो गई, एक ही पेड़ पे देखिए कितने सारे सेब हैं, अगर खूब सारे सेब आ गए तो होगा क्या, प्रोडक्शन गिर बढ़ जाएगा, और प्रोडक्शन बढ़ जाएगा तो इनकी कीमतें गिर जाएंगी, और जो सेब दो सौ रुपए किलो बिकती है वो अचानक से तीस रुपए किलो मिलने लग जाएगी। तो ये सारा खेल होता है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। इसमें चौथा हम उदाहरण देखते हैं। एक व्यक्ति द्वारा अपनी आय से अधिक खर्च करने के करके ऋण में डूबना मूर्खता हो सकती है। मूर्खता ही होती है कि यदि कोई व्यक्ति उधार का घी पीता है, उधार का घी पीना मतलब कि उसके पास पैसे नहीं है फिर भी खूब सारा पैसा खर्च कर रहा है, या वो क्या कर रहा है कि उसकी आय तो है कम और उधार ले लेके खूब पैसा खर्च कर रहा है, जिससे वो क्या कर रहा है, ऋण में डूबता जा रहा है। तो ये एक व्यक्ति के लिए मूर्खता हो सकती है। लेकिन अगर देश में मंदी हो, मंदी का मतलब क्या है? मंदी का मतलब है उत्पादन में कमी है, मांग में कमी है, मांग में कमी है, रोजगार में कमी है और आय में कमी है, सब में कमी है, इसे हम क्या कहते हैं? मंदी। तो अगर ऐसी स्थिति है कि ये सब कम है, उत्पादन भी कम है, मांग भी कम है, रोजगार भी कम है और आय भी कम है, तो इसे मंदी कहते हैं। ऐसी स्थिति में कोई भी राष्ट्र, उसके लिए सबसे अच्छी बात क्या होगी जानते हैं आप? कि वो अपनी आय से ज्यादा खर्च करे, भले ही उसे ऋण लेना पड़े। और ये मूर्खता नहीं, ये बुद्धिमानी मानी जाएगी। जैसे ही किसी देश में मंदी आती है, उस देश की सरकार भले ही कहीं से ऋण ले, किसी भी प्रकार से अपना व्यय बढ़ाने की कोशिश करती है। जैसे भारत सरकार ने भी वर्तमान में क्या किया है, भारत सरकार ने, भारत सरकार ने कोरोना काल में क्या आ गई है, मंदी आ गई है। कोरोना काल में लोगों का रोजगार चले गया है, प्रोडक्शन कम हो गया है, कंपनियां बंद हो रही है, तो क्या कर रही है सरकार, भारत सरकार अपना सारा सरकारी खजाना उसने खोल दिया है। सरकारी खजाना खोल दिया गया है। इसका मतलब क्या है, सरकारी खजाना खोल दिया गया मतलब कि लोगों को कैसे जैसे उनको रोजगार देके किसी भी प्रकार से सरकार ये चाहती है कि उनके पास पैसा पहुंचे।
सरकार उनके पास पैसा पहुंचाना चाहती है ताकि क्या हो, पैसा जितना ज्यादा आएगा मांग उतनी ही बढ़ेगी और डिमांड बढ़ेगी तो फिर प्रोडक्शन भी बढ़ेगा और फिर रोजगार भी बढ़ जाएगा। तो ये है सारी व्यवस्था। अब देखते हैं हम फिफ्थ नंबर पॉइंट, एक व्यक्ति कम मजदूरी में काम करके अपनी बेरोजगारी दूर कर सकता है। जाहिर बात है, अगर मुझे रोजगार नहीं मिलेगा तो मैं क्या कहूंगा कि भैया कम दे देना मुझे सैलरी, लेकिन मुझे नौकरी तो दे दो। हम करते हैं ना ऐसा, तो वो उसकी समस्या हल हो जाएगी कि एक व्यक्ति अगर कम मजदूरी में काम करने के लिए तैयार हो जाता है तो उसको रोजगार मिल जाएगा और उसकी बेरोजगारी दूर हो जाएगी। लेकिन अगर देश के समस्त बेरोजगार ऐसा करके रोजगार प्राप्त करना चाहें तो वो प्राप्त नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ऐसा करने से आय में कमी आ जाएगी और समग्र मांग में भी कमी आ जाएगी। इसका परिणाम क्या होगा देखिए, ये सारे लोग बेरोजगार अगर ये कहने लग जाएं, ये जितने भी लोग हैं जो ये बेरोजगार हैं, अगर ये कहने लग जाएं कि हम कम वेतन में काम करने के लिए तैयार हैं, तो क्या होगा? सबसे पहले तो कि मजदूरी घट जाएगी बहुत ज्यादा। मजदूरी क्या हो जाएगी? मजदूरी बहुत ज्यादा घट जाएगी। और मजदूरी घटेगी तो आय भी क्या हो जाएगी? घट जाएगी। और आय घटेगी तो मैंने अभी अभी बताया, जब जब आय घटती है तो उपभोग भी क्या होता है? घट जाएगा। उपभोग भी घट जाएगा। और उपभोग घटेगा तो समग्र मांग क्या होगी? समग्र मांग यानी कि एडी, समग्र मांग क्या हो जाएगी? एडी भी घट जाएगी। और एडी घटेगी तो राष्ट्रीय आय भी घट जाएगी और देश को नुकसान होगा। ये इस समस्त क्रियाओं के कारण क्या होगा? देश को नुकसान होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक व्यक्ति के लिए मजदूरी कम करके अपनी बेरोजगारी दूर करना अच्छी बात है, लेकिन अगर समस्त बेरोजगार ऐसी हरकत करेंगे तो देश में राष्ट्रीय आय कम हो जाएगी, जिससे समग्र मांग भी कम हो जाएगी और पुनः ये चक्र प्रारंभ हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। ये हमने पांच प्रकार के समष्टिगत विरोधाभास देखे हैं। इन्हें ही व्यष्टि समष्टि आर्थिक विरोधाभास कहते हैं, जिसमें हमने बचत का विरोधाभास देख लिया, मजदूरी का विरोधाभास देख लिया, हमने किसान की जो फसल है उत्पादन का विरोधाभास देख लिया। ऐसे करके हमने कई विरोधाभास देख लिए हैं। आपको अगर ये टॉपिक अच्छा लगा हो तो मुझे लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्रिप्शन फ्री होता है। आप सब्सक्राइब जो शब्द लिखा आता है उस पर क्लिक करें और आप मुझसे जुड़ जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।